Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है J K P S I aspirant के लिए और जितने भी जे के पी एस्पिरेंट हैं जहाँ J K S S B aspirant है, सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। तो वीडियो में अंतिम तक ज़रूर बने रहें, आपके सारे के सारे डाउट है जो वो लिए जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले बात करें Jkpsi का आंसर की के रिगार्डिंग एक नोटिस जो अपडेट किया गया बाय the JKSSB कि उसमें दिखाया गया आपकी जो आंसर की है, आपने जो अपने आंसर सबमिट किए हैं, उनकी अपनी रिप्रेजेंटेशन जो दी है, उसका आपको आंसर की जो 30 से लेके 2 तक अवेलेबल रहेगा, ठीक है। लेकिन उधर क्या होता है, कुछ समय के बाद वहाँ पे लिंक एक दे दिया जाता है और वहाँ पे जो लिंक है उसको एक्टिव कर दिया जाता है और कुछ कैंडिडेट्स को कुछ सेक्शंस का, कुछ सेट्स का जो आंसर की है वो मिल जाता है और कुछ कैंडिडेट्स ने उसके स्क्रीनशॉट भी लेके रखे हुए हैं, ठीक है। तो लेकिन क्या होता है, <coughs> सॉरी, कुछ समय बाद वो लिंक दोबारा से डीएक्टिवेट हो जाता है, ठीक है। तो इसको देखते हुए बहुत सारे कैंडिडेट्स के जो डाउट्स हैं वो उठ रहे हैं कि जहां पे भी जो पहले की तरह स्कैम नज़र आ रहा है कि पहले आंसर की प्रोवाइड कर दी है, कुछ कैंडिडेट का मानना है कि एग्ज़ाम से पहले ही उनके पास आंसर की थी, इस तरीके के कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं। अभी इस पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता, कोई भी क्लैरिफिकेशन अभी इस पर नहीं है। लेकिन जो अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या बात करी गई है, जो आपका आंसर की है वो आपको अवेलेबल 30 से हो जाएगी। आपको अपने जो भी लॉगिन आईडी से लॉगिन करके आपने जो भी आंसर सबमिट करे हैं आपको JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको लिंक वो 30 को मिल जाएगा। तो लिंक अभी एक्टिव हुआ, वो डीएक्टिवेट इसलिए कर दिया गया क्योंकि अभी उसके लिए नहीं बोला गया था, वो बाय मिस्टेक बोल सकते हैं या कुछ भी उसके सामने अभी कुछ भी नहीं आया है। तो आपको जो भी, भी आंसर की मिलेगी तो वहाँ पे आपके सबमिटेड आंसर जो मिलेंगे। लेकिन इसमें बात करें जो सेफ स्कोर कितना रहेगा, सेफ स्कोर इसमें ओपन मेरिट का अप्रॉक्सीमेटली 100 के करीब तो सेफ स्कोर ही रहने वाला है। और जो कैटेगरीज है वो माइनस फाइव इसमें से कर लीजिए, वो आपका सेफ स्कोर इसमें रहने वाला है। यानी कि टोटल कितनी अटैम्प्ट्स आपकी सेफ है वो रहने वाली हैं। तो टोटल अगर आपकी 85 80 के करीब अटैम्प्ट्स हैं तो आप सेफ अपने आप को मान सकते हो। ये सब आपका JKP sub inspector का था। तो अगर और भी कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। तो आज के इस वीडियो पार्ट में बस इतना ही।